Hello everyone, आप लोग को मेरी आवाज़ आ रही है कि नहीं आ रही है? जरा मेरे को लिख के भेज दीजिए, यस नो लिख के भेज दीजिए चैट पे। एम आई ऑडिबल और नॉट? क्या मैं ऑडिबल हूँ? चलिए ग्रेट है, लेट्स रोल इट। आज का डे क्या है हमको कोई बता सकता है क्या? डे मैं भूल गया यार, मैं भूल गया डेट कौन सा है यार। ओए होए, चलो कोई बात नहीं, आदित्य सर होगी। आज डेट कौन सा है कोई बता सकता है मेरे को आज डेट कौन सा है? चलिए, तो आज हम लोग मार्केट का या रेवेन्यू का फोर्थ क्लास कर रहे हैं। आज हम लोग मार्केट या रेवेन्यू का फोर्थ क्लास करने आए हैं। बहुत इंटरेस्टिंग, हम लोग ने पिछली बार केस स्टडी पढ़ा था। आज है सिक्स्थ अक्टूबर 2020 है और वेरी नाइस। तो आज हम लोग क्लास चालू कर रहे हैं। तो पिछली बार हम लोग ने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझा था, किस तरह हम लोग ने मोनोपोली के बारे में पढ़ा था कि कैसे झमेला होता है मोनोपोली को लेके, कि हम लोग ने पढ़ा था कि मोनोपोली में क्या-क्या प्रॉब्लम्स आ सकते हैं, कैसे मोनोपोली अराइज होता है। तो हम लोग ने उसके अंदर किया था कि भाई monopoly arises because of government restrictions, because of patent and cartel. और हम लोगों ने पेटेंट के ऊपर बहुत इंटरेस्टिंग केस स्टडी करा था जिसका कोई क्लियर आंसर नहीं है कि ड्रग सस्ता रखा जाए गरीब लोग के लिए कि महंगा रखा जाए कि नया दवाई आए। जतिन आ गए हैं, श्रेयांश आ गया है, केतन आ गया है। श्रेयांश के साथ तो हम शायद गए थे उसके वेबिनार के अंदर परसों एक तो वेबिनार करने। निकुंज बोथरा आ गया, आदित्य आ गया, रौनक आ गया। चलिए, सो आप लोग को आवाज़ आवाज़ सब क्लियर आ रहा होगा। विदाउट आज हम लोग को क्विज लेना ही लेना है, हर बार क्विज बोलते हैं ले, लेट हो जाता है, नहीं करते हैं। तो हम लोग आज चालू कर रहे हैं। हम आपको फिर बोल रहा है, अच्छा अभी तक हम ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे को साढ़े चार बजे, साढ़े सात बजे आप लोग के साथ जुड़ता था। ये ca के नहीं सॉरी 11 और 12 का unacademy का इसके ऊपर मैंने आप लोगों को कहा था unacademy तो बहुत ब्यूटीफुल, बहुत अफोर्डेबल रेट में, मेरे क्लासेस टोटली फ्री है लेकिन बहुत अफोर्डेबल, बहुत ब्यूटीफुल वे में आप लोग के पास इस पैंडमिक टाइम में क्लास रीच आउट करा रहा है। आप लोग ज़रूर एक्सप्लोर करिए, यहाँ पे बहुत अच्छा लगेगा आप लोग को। और कोई भी अकाउंट्स का, अकाउंट्स के अंशुल सर है, एक्स्ट्रॉर्डनरी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं अंशुल सर, और बीएसटी के विक्रम बिहारी बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। आप लोग को देखना है तो उनके क्लासेस देख सकते हैं। Hope you will not be disappointed.
और कोई भी अपने फ्रेंड लोग को बोल दीजिए जिसको आना है सब क्लासेस में। राबिया थोड़ा लेट आता है, नहीं हमेशा लेट जल्दी आता है, आज ही लेट आया है। जिसको भी क्लासेस करने हैं उनको बोल दीजिएगा आराम से, यहाँ पे फ्री क्लास एकदम बिंदास क्वालिटी एजुकेशन होता है फ्री में, तो ज़रूर आने का चेष्टा करें। तो अभी तक हम लोग आते थे आपके पास ट्यूसडे, थर्सडे और सैटरडे साढ़े सात बजे। अब हम लोग और चालू कर रहे हैं, वेंसडे और फ्राइडे भी आएंगे साढ़े पाँच बजे। तो फाइव डेज अ वीक होगा, लेकिन आप लोग के लिए सबके लिए एक चीज़ नहीं होगा। ये वाला जो होता है वो क्लास इलेवन और ट्वेल्व का ca का, क्लास इलेवन ट्वेल्व ट्वेल्व जो कॉमर्स का जो unacademy का प्लेटफॉर्म है उस पर होता है, और ये वाला जो होगा वो ca foundation पे होगा। बहुत जन ca करने का सोचते हैं इलेवन ट्वेल्व में, फाउंडेशन भी करना चाहते हैं। ये वो जो इकोनॉमिक्स है वो ऑलमोस्ट किसी से भी आप पूछिएगा इलेवन ट्वेल्व का इकोनॉमिक्स जो है और ca foundation का इकोनॉमिक्स सेम है। तो आप लोग ये मत सोचिएगा कि हम आप लोग को इलेवन ट्वेल्व का बैच ग्रुप में भी डालेगा कि ca foundation का चैनल पे आके क्लास है। अब ये मत सोचिएगा ca foundation का है, इलेवन ट्वेल्व का ही है, पूरा इलेवन ट्वेल्व का ही पढ़ाया जाएगा जो अगर हम डालेगा तो उसके अंदर। तो इलेवन ट्वेल्व के स्टूडेंट लोग वहाँ पे शायद हम डिमांड शुरू से चालू करेगा। ये वाला जो, ये वाला जो है इंटरेक्टिव क्लासेस वेंसडे और फ्राइडे को हम demand, utility, indifference curve, margin utility, budget line, production, cost, supply, equilibrium price, सब कुछ वहाँ पे शुरू से होगा तो ca foundation वाले बैच में। तो आप लोग आराम से उसको फॉलो करिएगा, आपको बहुत चीज़ क्लैरिटी मिलेगा। तो लेट्स बिगिन। बहुत बात हो गया, ऋषि आ गया है, थोड़ा लेट आया है, कोई बात नहीं, बेटर लेट देन नेवर वाली बात है। मैंने आप लोग को बार बार कहा है कि एकदम ये टाइम पे अपना एकदम टाइम मत वेस्ट करिए, पढ़ते रहिए। कुछ नहीं आए, एक स्टूडेंट थी जिनको अकाउंट से कुछ नहीं आ रहा था, कल वो हमको बोली कि सर गुडविल का नहीं आता। मैं बहुत पढ़ाता था अकाउंट्स, इनफैक्ट मैं पहले अकाउंट्स ही पढ़ाता था, फिर मैंने अकाउंट्स इकोनॉमिक्स दोनों पढ़ाने लगा, फिर मैंने अकाउंट्स थोड़ा मेरा हेल्थ को लेके हो रहा था तो मैंने इकोनॉमिक्स ले लिया। तो वो स्टूडेंट हमको फ़ोन की सर आप अकाउंट्स पढ़ाते थे तो आप प्लीज़ हमको हेल्प कर दीजिए रिगार्डिंग, अ, अकाउंट से कुछ समय। तो मैंने कहा आप ca का अंशुल सर का जो कोर्स चल रहा है ये unacademy में जाइए, वहाँ पे पढ़िए, सब क्लियर हो जाएगा। इलेवन ट्वेल्व का भी है। तो आप लोगों को किसी भी कोई टॉपिक में दिक्कत हो, यहाँ पे हर चैप्टर का, मैथ्स का, इको का, अकाउंट्स का, कॉमर्स, बीएसटी का, सबका है। आराम से आप लोग करिएगा, पढ़ाई करते रहिएगा, बिल्कुल भी इसकी तरफ गफलत या अलगर्जी मत रखिएगा। जो कमी कोई रह जाती है, जो कमी कोई रह जाती है तो उसका तुम अभ्यास करो, जो कमी कोई रह जाती है तुम उसका अभ्यास करो। जो गिरते हो तुम एक दफा तो उठकर फिर प्रयास करो। लगे रहो तुम कर्म में अपने जब तक इस तन में प्राण रहे।
निश्चित ही सफलता मिलेगी, तुम खड़े जो सीना तान रहे। वापस सुनाएंगे, वापस सुनाएंगे, वाह तो कर दो यार। तो वापस सुनाएंगे आप लोग को। आप लोग को पता ही है मैं फेमस ही हूँ ये सब शायरी वायरीज के लिए। तो एकदम सीना तान खड़े रहेंगे, सफलता मिल के ही रहेगी आप लोग को। रौनक कासट ने कहा है वाह वाह, राबिया ने भी कहा है, केतन ने भी कहा है वाह वाह, और सब कोई कंजूस है उन्होंने वाह वाह नहीं कहा। बताइए मैं इतना जोर श्रेयांश से भी कह दिया वाह वाह, मैंने इतना जोर जोर से बोला और आदमी लोग का वाह वाह नहीं आया। यार व्हाट्सअप मैसेज करने में कौन सा वाह वाह आया? क्या बात हर्ष केडिया, वाह सही बोले हो, क्या बात क्या बात। मिठुन चक्रवर्ती बहुत बोलता था। चलिए हम लोग जल्दी जल्दी करते हैं, फिर कोई देता छोटा सा ही क्लास होगा। हम लोग पीस मिल में जा रहे हैं, आप बहुत ध्यान से समझिए, मैं बहुत शॉकिंग चीज आज भी दिखाऊंगा, बिना करंट अफेयर्स के, बिना उसके मैं बोलूंगा ही नहीं। सुहानी मैसी ने वाह बोला, हर्ष केडिया ने वाह बोला है, हर्षित ने कहा है क्या बात क्या बात, हर्ष केडिया ने कहा है वाह वाह, सब कुछ कॉल ली। चलिए अब हम लोग चालू करते हैं, ध्यान से देखिएगा, ध्यान से देखिएगा एकदम। आप मान ले आप प्रोड्यूसर हैं, आप अपने आप को प्रोड्यूसर मानेंगे, आप अपने आप को क्या मानेंगे? प्रोड्यूसर मानोगे। लिखिए मेरे साथ, price more than average cost. मतलब प्राइस वो होता है, आप प्रोड्यूसर है, आप जिस दाम में बेच रहे हो, प्राइस मतलब हो गया आपका सेलिंग प्राइस। आप इसको लिख लीजिए सेलिंग प्राइस। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मैं बहुत चीज पूछूंगा अभी। Price is greater than average cost, ध्यान से देखिएगा, price is greater than average cost, ये लॉजिक है। आप बताइए, हम लोग इसका एग्जाम्पल लेते हैं। एक बात बताइए तो, कोई ऐसा वेजिटेबल का नाम बताइए जो किसी ना किसी के आंख में आंसू निकालता ही निकालता है। ऐसा कोई बताइए, चाहे वो प्रोड्यूसर हो, चाहे वो कंज्यूमर हो, चाहे वो पॉलिटिशियन हो। एक ऐसा वेजिटेबल बताइए जो किसी ना किसी के आंख में आंसू निकालता ही है, चाहे प्रोड्यूसर, चाहे कंज्यूमर, चाहे पॉलिटिशियन। अनियन। श्रुति झा ने बहुत जल्दी आंसर दिया है, हर्षित ने भी दिया है अनियन। अब मैं आपको जो समझा रहा हूं ध्यान से देखिएगा। अनियन एक ऐसा चीज है ना, या तो प्रोड्यूसर जो फार्मर के आंख में आंसू निकालता है बेचारे के, या कंज्यूमर के, और पॉलिटिशियन का तो हमेशा निकलता है। अभी क्लियर समझते क्या मतलब बोल रहा हूं। मान लेते हैं आप लोग को पता होगा, एक साल पहले, डेढ़ साल पहले, एक साल पहले का ही बात है, प्याज के दाम बहुत बढ़ गए थे। आपको याद है, कोई बता सकता है कितना रुपए चला गया था? शायद डेढ़ सौ, दो सौ रुपया चला गया था पिछले साल इस नवंबर दिसंबर में। आप लोग याद करिए, प्याज का दाम भयंकर बढ़ गया था, भयंकर। याद है आप लोग को लास्ट ईयर का? आप देखिए प्याज का कॉस्टिंग है दस रुपया, एवरेज कॉस्ट, आप प्रोड्यूसर है, मतलब आप फार्मर है, आपका एवरेज कॉस्ट कितना है? दस रुपया। आपका एक केजी बनता है मान लेते हैं दस रुपया में, और प्याज के दाम बढ़ के हो गए मान लो एक सौ पचास रुपये। क्या आपको प्रॉफिट हो रहा है कि loss हो रहा है? दस रुपया एवरेज कॉस्ट है और आप, वाह, हर्ष केडिया ने पूरा गूगल करके निकाला है, दो सौ से ढाई सौ रुपया रेट चला गया था सेकेंड अक्टूबर टू थाउजेंड नाइनटीन। अभी मैं बहुत शॉकिंग चीज़ बताने वाला हूँ आप लोग को, आप लोग के आंखें एकदम बाहर निकल के आ जाएगी। आप लोग इतना जोर से आउच करोगे कि मेरे को अपने फ़ोन पे ही सुनाई दे देगा, वहाँ से आप लोग जहाँ से घर से बैठे हो। बकवास कर रहा हूँ लेकिन तो भी राबिया ने कहा है कि चाइना से इंपोर्ट करवाना पड़ा था। वाह बेटा वाह, आप सुनिएगा, दस रुपए का प्याज डेढ़ सौ रुपया में, कॉस्टिंग तो वही था लेकिन डेढ़ सौ रुपये में बिका। आप बताइए, जो फार्मर है उसको प्रॉफिट हो रहा है कि loss हो रहा है? जो फार्मर है जो प्याज बेच रहा था उसको प्रॉफिट हो रहा था कि loss हो रहा था? जल्दी जल्दी बताइए, दस का माल डेढ़ सौ में बेच रहे थे, प्रॉफिट हो रहा था कि loss हो रहा था? बाप रे बाप, bumper profit, super normal profit. जिसका भी, जिसका भी प्याज का दुक, प्याज का खेती था वो तो उसके तो वारे न्यारे हो गए, वो लाल हो गया, पैसे ही पैसे, पैसे ही पैसे, पैसे ही पैसे हो गया। उसको प्रॉफिट नहीं बोलते, इसको super normal profit बोलते हैं। आप बताइए कौन हंसा कौन रोया? जब डेढ़ सौ रुपया में प्याज बिकने लगा तो प्रोड्यूसर वेरी हैप्पी, बहुत कुछ, बेचारा दांत उसका ऐसे दिख रहा है, ओ बाप रे बाप, इतना हैप्पी कोई हिसाब ही नहीं है, इतना बड़ा हैप्पी वो, इतना बड़ा हैप्पी हैप्पी, दस का माल डेढ़ सौ में, बल्ले बल्ले। अब आपको पता है जब प्रोड्यूसर इतना प्रॉफिट हो रहा था, फार्मर लोग बोलते हैं बैंगलोर में, नासिक, नासिक में बोलते हैं one of the biggest onion fact, uh, area है, मार्केट है इन एशिया, दी बिगेस्ट है शायद, या सेकेंड दी बिगेस्ट है शायद। वहाँ पे, वहाँ पे फार्मर लोग के पास मर्सिडीज और ऑडी और वो टाटा जैगुआर सब खरीद लिया था उन्होंने। अरे इतना प्रॉफिट होगा तो बुम बुम शाका लगा, बुम बुम शाक हो गया, बम्पर प्रॉफिट। ध्यान दीजिएगा, माला माल, पैसे ही पैसे, सब जगह पैसा पैसा। अपुन ही अंबानी हर्ष केडिया बोल रहा है। तो प्रोड्यूसर लोग के बल्ले बल्ले, कंज्यूमर जो हम लोग हैं उनका क्या हुआ, उनका क्या हुआ?
बहुत नाराज, बहुत गुस्सा, प्याज ही नहीं है, खाना में प्याज नहीं हो तो खाना नहीं खाते नॉर्मली आदमी लोग, अच्छा नहीं लगता है। सब्जी में भी प्याज चाहिए, अलग से ही प्याज चाहिए। पाव भाजी के पास जाओ, पाव भाजी वाला सारा सब सब्जी डाल दिया, प्याज ही नहीं डाल रहा है। रेस्टोरेंट में जाओ, प्याज जो रहता था सलाद में एक दो पीस ही रह गया, बहुत गुस्सा कस्सी हो रहा है। तो प्रोड्यूसर फार्मर बल्ले बल्ले, कंज्यूमर बहुत गुस्सा, बहुत दुखी, और पॉलिटिशियन को भर भर के गाली दे रहा है कि भाई तुम लोगों ने ये कर दिया। आप बताइए, ध्यान से देखिएगा। अब आते हैं हम लोग इधर, सेकेंड पॉइंट वेरी इंपॉर्टेंट। तो प्रोड्यूसर लोग को कितना प्रॉफिट हो रहा है? Super duper normal profit. तो एक से कंज्यूमर के आंख से आंसू आया, producer laughing all the way to the bank, और पॉलिटिशियन को तो गाली खाना बेचारा खाता ही रहता है। अब एक बात बताइए, super normal profit देख के जिन लोग भी प्याज का खेती करते थे उन लोग के तो बढ़िया है, जिन लोग पटेटो का करते थे, टमेटो का करते थे, कॉलीफ्लावर, ब्रिंजल, लेडी फिंगर, जिन लोग उसका करते थे, जो भी उस दूस अनियन वाला तो ठीक है, इन लोग का हालत क्या था? Potato, tomato, cauliflower, brinjal, lady finger, इनका हालत बहुत ख़राब। इन लोगों को बहुत गुस्सा आ रहा था कि यार अनियन उगाते तो मौजा ही मौजा, यहाँ पे तो उड़ला हो गया। तो एक बात बताइए, नेक्स्ट ईयर, नेक्स्ट ईयर क्या होगा? आप लोग सोच के बताइए, नेक्स्ट ईयर क्या होगा? आदमी लोग क्या उगाना चाहेंगे? अनियन उगाना चाहेंगे कि पटेटो, टमेटो, कॉलीफ्लावर, ब्रिंजल उगाना चाहेंगे? क्या उगाना चाहेंगे? सब के सब चाहेंगे क्या उगाए उन लोग? अनियन उगाए। अगर आप लोग अनियन उगाना चाहेंगे तो अनियन का इंडस्ट्री में बिजनेस लोग आएंगे कि जाएंगे? मोर अनियन प्रोड्यूसर, सब प्याज का खेती करेंगे, पैसे ही पैसे, पैसे में। तो आदमी लोग इस बिजनेस पे आएंगे कि जाएंगे? आदमी लोग इस बिजनेस में क्या करेंगे? एंटर करेंगे। लॉजिकल बात है। देखिए मैंने इसी को अलग कलर से लिखा है, अब मैं वापस थ्री पे आ रहा हूँ। नॉर्मल super normal profit हुआ, super normal profit, people will enter this industry. जैसे ही इस, ये 2019 का बात है, अब क्या होगा? 2020 आते आते 19 में एंटर करेंगे तो नेक्स्ट ईयर सप्लाई क्या हो जाएगा? बढ़ जाएगा। लिखते जाइए, सप्लाई बुम बुम शाका लाका बुम बुम शाक, सप्लाई बढ़ गया, बहुत आदमी लोग सब कोई अनियन उगाने लग गए, सब कोई भर भर के सब कोई सप्लाई करने लगे। जब सप्लाई बढ़ गया अनियन का, सप्लाई बढ़ गया अनियन का, तो प्राइसेस क्या होने लग जाएंगे? जब 2019 में इतने दाम बढ़े, 2020 में जब नया फसल आया शुरू में, शुरू में आने से सप्लाई बढ़ने लग गया तो प्राइसेस गिरने लग गए। आप देखिए क्या हुआ, प्राइस गिरे, प्राइस गिरे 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 गिरे, प्राइस गिरने लगे। डेढ़ सौ, एक सौ चालीस, तीस, सौ, सत्तर, बीस, अल्टीमेटली दस ही हो गए। तो अल्टीमेटली प्राइस गिरते गिरते will become equal to average cost, दस इक्वल टू दस ही रह गए। इतना टान के प्राइस गिरा कि सब कोई घबरा गए, वो एक ही हो रहा है, डेढ़ सौ रुपये का अनियन था, दस रुपये में बिकने लग गया। देखिए अनियन क्या हो गया, दाम गिर गया। तो ये जो Super Normal Profit था, भयंकर प्रॉफिट जो था, वो खत्म हो गया और Normal Profit हो गया। कई जन बोलेंगे दस रुपए का माल दस में बेच रहे हैं, ये मैं किसी क्लास में कराया था, मैं वापस कराऊंगा कि अपना एवरेज कॉस्ट के अंदर ही अपना Normal Profit इंक्लूडेड होता है, वो बताएंगे हम लोग। तो कितना प्रॉफिट हो गया, Normal Profit. दस का माल दस में बिकने लग गया, तो क्या बन गया हमको, Normal Profit. ये 2019 में इन लोग ने किया, 2020 आते आते प्राइस गिर गिर के बराबर हो गया। क्यों गिरा? क्योंकि ये सेकेंड वाला पॉइंट इंपॉर्टेंट था, आदमी लोग इस बिजनेस में क्या किए, एंटर किए। अब आता है 2020, हम लोग एग्जाम्पल ले रहे हैं, इस साल नहीं हुआ 2020 में, होने वाला था लेकिन चेंज हो गया, मान लेते हैं कोई और साल, हम लोग एक एग्जाम्पल लिए, कोई और साल लेते हैं। ओह, हर्षित बोल रहा है प्याज का पकौड़ा खाने लगे, वाह बेटा वाह। अब देखो, अब price less than average cost, आप ध्यान दीजिएगा, दस रुपए का प्याज, आज का बात नहीं है, दो तीन साल पहले का बात है, इधर तो पैंडेमिक हो गया, नहीं तो ये भी हो जाता। दस रुपए का प्याज का दाम था, लेकिन 2019 के बाद इतने आदमी लोग एंटर किए इस बिजनेस में तो प्राइस गिर गया। अब एवरेज कॉस्ट ज़्यादा हो गया, प्राइस गिर गया, प्राइस बहुत गिरा। अब हम आप लोग से पूछ रहा है, एक तो वाइल्ड गेस लीजिए कितना रुपया प्राइस हो गया होगा। दस रुपया अनियन का, इतने आदमी लोग एंटर किए, इतना आदमी लोग, सब कोई प्याज उगाने लगे, एंटर कर लिए। अब आप लोग तो वाइल्ड गेस बताइए प्राइस का, प्राइस क्या हो गया होगा, व्हाट विल बी द, कितना जा सकता है, वाइल्ड गेस लेके बताओ, what could have been the price of, कितना। वाह राबिया तुम दो रुपया बोल रहे हो, वाह बेटा वाह वाह, वाइल्ड बोला था, तुम तो वाइल्डेस्ट पे चले गए यार। आप देखिए इसका दाम हो गया था इतना, ध्यान से देखिएगा, 20 क्या लिख रहा हूं यार, 20 पैसे, क्या बकवास है ये, 20 पैसे, प्याज खत्म 20 पैसे किलो, एक छिलका नहीं मिलता यार। देखिए अब मैं आप लोग को बता रहा हूं, facts are stranger than fiction. जो आप लोग अभी देखोगे शॉक में चले जाओगे। इसलिए मैंने कहा कि अगर इकोनॉमिक्स ही पढ़ा और ये सब ही नहीं पढ़ा तो देखिए क्या पढ़ा। आप देखिए आपको दिखा रहा है, ये देखिए अभी आप लोगों को, अब आप लोग को दिख रहा है ये onion prices crash to 20 paisa per KG in Madhya Pradesh after the glut. ये कब का आर्टिकल है देखिए, 2016 का आर्टिकल है। मैंने भी जब पढ़ रहा था ना, मैं इसके बारे में जान रहा था, तो मेरे को लगा 20 पैसे, ये 2016 नहीं होगा यार, 100 साल पुराना होगा, 1916 होगा, 1916 होगा, 100 साल पुराना। फिर मैंने देखा यार 1916 में तो वेबसाइट ही नहीं होते थे, हिंदुस्तान तो इलेक्ट्रॉनिकली प्रिंटेड ही नहीं होगा। आप लोग सोच के देखिए 20 पैसा। फिर मैंने इसको चेक करने के लिए दूसरे आर्टिकल्स देखे, मैंने इसको चेक करे, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है 30 पैसा। Can you beat that? Onions available as low as 30 paisa per KG. It is unbelievable, but अपन लोग का कल्पना भी नहीं कर सकते हैं। ये आर्टिकल भी पुराना नहीं है, अगर आप ठीक से देखोगे ये आर्टिकल भी 14 अप्रैल 2016 का है। आप लोग को मैं इसीलिए बताता हूँ, इकोनॉमिक्स अगर पढ़ो, रियल लाइफ एग्जाम्पल के साथ पढ़ो ना, super normal profit loss आपको याद नहीं रहे, बुक्स में आप लोग पढ़ोगे, लेकिन ये याद रहेगा कि हम लोग ने एक आर्टिकल देखा था जब 20 पैसे 30 पैसे किलो, 100 साल पुराना जनरेशन का बात नहीं है। आप लोग के दादाजी से, पापा से, दादाजी से, चाचा से जो एजेड है उनसे पूछेंगे तो लोग बताएंगे हम लोग के ज़माने में इतना में मिलता था। उनके ज़माने में भी इतना पैसा भी नहीं मिलता होगा जितना केजी बिक रहा था, 20-30 पैसे। आप देखिए 20 पैसे दाम हो गया, 20 पैसे। आप क्या हुआ देखिए, आप गेम पलटी खा गया। आप देखिए आप गेम क्या हुआ, प्रोड्यूसर, कंज्यूमर और पॉलिटिशियन। प्रोड्यूसर की तो बैंड बज गई, फार्मर लोग बेचारे लोग एकदम नारा-, निराश हो गए, उनका हालत बहुत ख़राब। जितना उन्होंने ऑडी मर्सिडीज खरीदा था सब वापस लेने लग गए। फार्मर लोग त्राही त्राही करने लग गए कि भाई सरकार हम लोग को बचाओ, 20 पैसे थे। ये होलसेल का बात बता रहा हूँ, ये आर्टिकल आप लोग भी गूगल करोगे तो मिलेगा, ये मैंने अपने मन से नहीं बनाया है। कंज्यूमर, वाह वाह वाह, कंज्यूमर का बल्ले बल्ले, ओए होए, इतना लंबा हंसी, ओए होए कितना हंस रहा पुत्र, क्या हो गया यार। प्याज, लेकिन क्या है, अति की बलि ना बरसता, अति का भला ना धूप, अति की बलि ना बोलना, अति का भला चूप। ज्यादा सब अति मतलब सब चीज एक्सेस खराब होता है। अब हम लोग जा रहे हैं प्याज वाले के पास, वो, पाव भाजी के पास, प्याज ही प्याज भर दिया है। सलाद खा रहे हैं होटल में, हर तरह का प्याज का शेप बना दिया है भर के, और सब कब दे रहे हैं। और ये तो ये बेचारा वेरी सैड, ये बेचारा वेरी हैप्पी, और इन लोग भर भर के पॉलिटिशियन को गाली देंगे। ऑब्वियसली आप पहले वो इससे गाली खा रहा था, वो इससे गाली खा रहा है। Point, tables have turn, things have turn. आप बताइए क्या होने लगा, सोच के बताइए। अगर आप फार्मर हैं, दस रुपए का चीज बीस पे बेचोगे तो प्रॉफिट होगा कि loss होगा? आप बताइए क्या होगा, प्रॉफिट होगा कि loss होगा? भयंकर loss, भयंकर loss मतलब भयंकर loss. इतना loss हुआ 2016 में, सब कम, सब फार्मर लोग, उन्होंने अपना कान पकड़ लिया और बोला कसम खा लिए कि चाहे कुछ भी उगा लेंगे, अनियन ना उगाएंगे अब से आप। आंख से पान आंसू नहीं निकले, खून के आंसू निकल गए। तो 2016 के बाद फार्मर लोग इस बिजनेस में आए होंगे कि गए होंगे? ऑब्वियसली एग्जिट करेंगे। बोला हम लोग कोई फार्मर बोलेंगे ये तो उगाना ही नहीं है हम लोग को, इतना हम लोग का कॉस्टिंग तो छोड़ो, रास्ता में पड़ा हुआ है तो भी नहीं। मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये उसका ही अवस्था नहीं होता है, बहुत और चीज़ का यही अवस्था होता है। देखिए बहुत सारा चीज़ का ऐसा होता है। ये देखिए मैं दिखा रहा हूँ आपको, हर देखिए यहाँ पे दिखा रहा हूँ, now onions won't bring tear in your eyes, consumer के बदले हो रहा है। अब यहाँ पे लिखा हुआ है क्या, onion bring tear to the consumer. एक जगह लिखता है कंज्यूमर को नहीं होगा, एक जगह बोलता है अनियन को होगा। तो this is so strange a dilemma, so strange a dilemma, it is all because of. और अभी पटेटो का लास्ट ईयर बहुत हालत खराब हो गया था, पटेटो के दाम एकदम रद्दी के माल बिकने लग गए थे, उसका भी मैं आर्टिकल दिखाता हूँ, लेकिन पहले देख लेते हैं। आज लोग एग्जिट कर जाएंगे, अगर एग्जिट कर जाएंगे तो अगले साल क्या हो जाएगा, जब फार्मर लोग नहीं उगाएंगे तो सप्लाई कम हो जाएगा, सप्लाई कम हो जाएगा अगले साल, उस साल नहीं अगले साल, तो प्राइसेस क्या होने लग जाएंगे, बढ़ने लग जाएंगे। भाई माल कम हो गया, अगले साल कोई उगाएगा नहीं। 2016 का जो उन लोग का हालत ख़राब हुआ है, जो उनकी नींद उड़ी है बेचारे ने, खून के आंसू है। अब क्या होगा, आदमी लोग छोड़ देंगे और छोड़ के बिजनेस एग्जिट करेंगे, सप्लाई कम हो जाएगा, प्राइसेस बढ़ने लगेंगे। 20 पैसा से 50 पैसा, 1 रुपया, 2 रुपया, 4 रुपया, 6 रुपया, 8 रुपया, 10 रुपया, अल्टीमेटली प्राइस वापस दस रुपया आ जाएगा। दस रुपये का कॉस्टिंग दस रुपया, वापस किस में चला जाएगा? वो Normal Profit पे चला जाएगा। घूम फिर के वो वापस कहाँ आएगा? Normal Profit पे आ जाएगा। बात को समझिएगा, ये वाला लाइन सबसे इंपॉर्टेंट है जो आप लोग मार्क कर लीजिए। यहाँ पे देखिएगा, ये नौ, ये super normal profit था ब्लैक वाला। Super normal profit में क्या हुआ? एंटर करने से Normal Profit बन गया, loss था, एग्जिट करने से Normal Profit बन गया। उसका चेन रिएक्शन आप लोग को पता ही है। अगर आप, अगर आप super normal profit कर रहे हो, बम्पर प्रॉफिट, कोई भी इंडस्ट्री, तो मैंने आपको अनियन पटेटो बताया जो बहुत दिखाई देता है अपन को नॉर्मली, लेकिन अगर आप लोग अपनी तरफ देखोगे बहुत इंडस्ट्री ऐसा होता है जो लगता है बहुत चल रहा है, शुरू शुरू में लगता है होटल इंडस्ट्री बहुत चलेगा, सब जगह जगह नुक्कड़ नुक्कड़ पे कैफे खोलने लग गए, सब super normal profit हो रहा था। फिर क्या हो गए, बहुत सारे एंटर किए, एंटर करने से सप्लाई बढ़ा, प्राइस घटा, प्राइस घटने से super normal profit पे से क्या रह जाएगा, सिर्फ Normal Profit. रिवर्स होता है, जब loss होता है भयंकर तो बहुत बिजनेस उस फर्म से एग्जिट कर जाते हैं, सप्लाई घट जाता है, माल कम हो जाएगा तो प्राइस बढ़ेंगे, और फिर वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, Normal Profit के अंदर। तो super normal profit gets converted to normal profit, loss gets converted to normal profit because of the entry and exit. क्योंकि आदमी लोग एंट्री और एग्जिट करते हैं इसीलिए होता है। अब मैं आपसे एक चीज पूछ रहा हूं, बहुत ध्यान से पूछिएगा, समझ के देखिएगा। 2019 में दस रुपए का प्याज, एवरेज कॉस्ट इसका दस है, वो कितना में बिक रहा था प्राइस? डेढ़ सौ रुपया में। ये पता है? आप बताइए, ये super normal profit हो रहा था? सोच के एक तो आंसर दीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सोच के आंसर दीजिएगा। Super normal profit हो रहा है कि नहीं हो रहा है? भयंकर प्रॉफिट हो रहा है। अब एक बात बताइए, अगर super normal profit हो रहा है, क्या एक वीक, एक महीना या दो चार महीना तक ये प्रॉफिट रहेगा कि नहीं रहेगा? यस और no? Will this profit remain for one week, one month और a few months? Yes और नो? 2019 में जो दस रुपए का माल डेढ़ सौ में बिका, चाहे डेढ़ सौ, सौ में बिका, चाहे अस्सी में बिका, चाहे सत्तर में बिका, सब में सुपर डुपर प्रॉफिट था। ये प्रॉफिट यस या नो रहेगा कि नहीं रहेगा? हमको बहुत जल्दी सोच के बताइएगा। सुपर डुपर प्रॉफिट रहेगा कि नहीं रहेगा, इसके बारे में मैं आप लोग से जानना चाहता हूँ। आप लोग आंसर दीजिए मेरे को।
मेरे को आंसर बताइए, रहेगा कि नहीं रहेगा? रहेगा कि नहीं रहेगा? इसका आंसर हम आप लोग से चाहता है, क्योंकि हम इस, हम तो बता ही सकता है, बट अब चाहेगा कि हम आप लोग से आंसर ले। क्या ये Super Normal Profit एक वीक, एक महीना, दो महीना रहेगा कि नहीं रहेगा? रहेगा कि नहीं रहेगा? एक दो महीना रहेगा। यस, इट विल रिमेन। क्या ये एक दो साल तक रहेगा? क्या ये एक दो साल तक रहेगा? या जल्दी बताइए, क्या ये एक दो साल तक रहेगा कि नहीं रहेगा? ये एक दो साल तक नहीं रहेगा। एक दो साल तक no, it will not remain. क्यों? क्योंकि आदमी लोग एंटर कर जाएँगे। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज था, क्या एक वीक एक महीना के लिए रहेगा? यस। लॉन्ग रन में रहेगा कि नहीं रहेगा? नहीं रहेगा। तो मतलब क्या हो गया, शॉर्ट रन में, शॉर्ट रन में Super Normal Profit रहेगा, लेकिन लॉन्ग रन में Super Normal Profit नहीं रहेगा। और किसमें कन्वर्ट हो जाएगा? Normal profit. क्यों? बिकॉज आदमी लोग एंटर करेंगे। शॉर्ट रन और लॉन्ग रन, आप देखिए loss हो रहा है, इसी तरह से मेरे को loss हो रहा है। क्या ये जो फार्मूला 2016 में उन्होंने उगाया, उनको क्या एक दिन, एक वीक, एक महीना या फ्यू मंथ्स के loss, यस और नो? क्या उनको loss हो रहा था एक दिन, एक हफ्ता, एक महीना, फ्यू मंथ्स के लिए? क्या उनको loss हो रहा था? हाँ। क्या ये loss 1 और 2 इयर्स चलेगा? नहीं। क्यों नहीं चलेगा? नो होगा इसका आंसर। क्यों नहीं चलेगा ये? ये वाला क्यों नहीं चलेगा? क्योंकि आदमी लोग बिजनेस से क्या करेंगे? एग्जिट कर जाएँगे। अगर एग्जिट कर जाएँगे तो वापस हो जाएगा। तो हम लोग क्या बात किए, शॉर्ट रन में Super Normal Profit हो सकता है, loss भी हो सकता है। लॉन्ग रन में Super Normal Profit में क्या हो जाएगा? Normal profit. Loss में क्या हो जाएगा? Normal profit. तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, लॉन्ग रन में Super Normal Profit रहेगा क्या? नहीं। क्या loss रहेगा? नहीं। सिर्फ क्या रहेगा लॉन्ग रन में? Normal Profit रहेगा। एकदम लॉजिकली समझना है, पूरा क्लैरिटी मिलेगा। बहुत शॉकिंग चीज मैंने आप लोग को बताया। ये देखिए कितना अद्भुत चीज था जो आप लोग को समझ में आ गया। मैंने कहा ना, 3 ऑप्शन दिया मैंने, या तो मैं टीचर बहुत अच्छा हूँ, या आप लोग स्टूडेंट बहुत अच्छे हैं, या इकोनॉमिक्स इतना ईजी है। इन 3 में से 2 ऑप्शन लेंगे तो टीचर वाला पार्ट हटा देते हैं, स्टूडेंट भी बहुत अच्छे हो और इकोनॉमिक्स है भी बहुत लॉजिकल। अब मेरा बात समझ आइए, शॉर्ट रन में Super Normal Profit कन्वर्ट किस में हो गया? लॉन्ग रन में कहाँ गया वो? Normal Profit में। क्यों हुआ? Because of entry.
अगर हम एंटर करना बंद कर दे कि कोई नहीं आ सकता, अगर मना करे कि एंटर नहीं कर सकता कोई, तो क्या होगा? Super normal profit, super normal profit ही रह जाएगा। लॉन्ग रन में भी super normal profit हो जाएगा। ये तो एंट्री होने के कारण, एंट्री होने के कारण super normal profit से एस हट जाता था। लेकिन अब क्या होगा? अग-, लेकिन अब क्या होगा? Super normal profit से ये normal profit नहीं बनेगा कि एंट्री अलाउ नहीं है। इसका एग्जाम्पल दिखाते तो अभी और क्लैरिटी हो। देखिए, आप लोग को पता नहीं होगा, आप लोग अपने पापा से, चाचा से, ताऊ जी से, दादाजी से, मामा से, किसी से ही पूछ के देखिएगा, घर में 1995 में इंडिया में मोबाइल लॉन्च हुआ था, कैलकाटा से ही लॉन्च हुआ था। सच, कैलकाटा से बहुत कम काम ही अच्छे होते हैं, लेकिन कैलकाटा से लॉन्च हुआ था। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बहुत ध्यान से। 1995 में से पहले तक इंडिया में अगर फ़ोन लेना होता था तो मोनोपोली था। किसका मोनोपोली था? वीएसएनएल, जिसको हम लोग बीएसएनएल ही बोल सकते हैं। अगर फ़ोन लेना हो तो इसी से ले सकते थे और किसी से नहीं ले सकते। मोनोपोली हुआ करता था वीएसएनएल बीएसएनएल का। क्या कोई आदमी 1946 मान लो, जब से इंडिया इंडिपेंडेंट हुआ तब से लेके 1995 तक ऑलमोस्ट 50 साल तक सिर्फ इन्हीं का हुकूमत चला, वीएसएनएल, जिसका नाम एक बीएसएनएल ही बोल सकते हैं, एक ही चीज़ है। क्या आदमी एंटर अलाउ था? एंटर अलाउ नहीं था, उनका मोनोपोली था। आप सोचिए, आप लोग को विश्वास नहीं होगा। अभी हम लोग का तो तीन मही-, तीन साल पहले एक मिनट का तीस पैसा, तीस पैसा या चालीस पैसा लगता था। एसएमएस फ्री थे, तीस पैसा चालीस पैसा लगता था। लेकिन, लेकिन आप लोग को बिलीव नहीं होगा कि एसटीडी, एसटीडी हम लोग जब करते थे बीस साल पच्चीस साल पहले, एक मिनट का एसटीडी चार्जेस, मतलब एसटीडी चार्जेस हो गया, मतलब कैलकाटा से बॉम्बे, दिल्ली, मद्रास मिलाने का, कहीं भी कैलकाटा के बाहर मिलाने का एक मिनट का चालीस रुपया लगता था, फोर्टी रुपीस पर मिनट। जो हम लोग का महीना का टोटल नहीं आता उतना रुपया पर मिनट का लगता था। कैलकाटा से कोई बॉम्बे जाता था ना, सपोज कैलकाटा से कोई दिल्ली गया तो हम लोग फ़ोन करके पूछते थे कि पहुंच गया, तो कैसे बात करते थे हम लोग, फ़ोन मिलाते थे दिल्ली, हाँ और सब पहुंच गया, ठीक है, ओके then first finish, बस। क्योंकि ज़्यादा बात करो, सांस लोगे तो उसका रुपया लगता था, सांस लोगे तो उसका रुपया लगता था।
सांस लोगे तो रुपया लगता था। एक मिनट एसटीडी का चार्जेस कितना रुपया लगता था? चालीस रुपया पर पर मिनट लग जाता था। चालीस रुपया पर मिनट, साठ रुपया पर मिनट, इतना रुपया लग जाता था उसका। क्या बीएसएनएल को Super Normal Profit हो रहा था? हाँ। पचास साल तक उसको सुपर प्रॉफिट रहा, फिफ्टी इयर्स तक? यस। क्यों रहा? क्योंकि कोई भी और आदमी अंदर आना अलाउ नहीं था। तो मोनोपोली के अंदर, मोनोपोली के अंदर एंटर करना अलाउ नहीं है, तो शॉर्ट रन में Super Normal Profit हो सकता है और लॉन्ग रन में भी Super Normal Profit हो सकता है। ये बहुत अद्भुत चीज़ मैंने आपको बताया। मोनोपोली के अंदर आदमी जब एंटर करता है, एंटर अलाउ नहीं है, मोनोपोली एक ही है, तो Super Normal Profit कर सकता है शॉर्ट रन में भी और लॉन्ग रन में भी। और इतना बम्पर प्रॉफिट किया, इतना बम्पर प्रॉफिट किया वो, तो मैंने अभी आप लोग को क्या बताया, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ जो समझाया कि super normal profit gets converted into normal profit, loss gets converted into normal profit only because of what? Enter और एग्जिट। अगर एक बिजनेस में Super Normal Profit हो रहा है और एंट्री अलाउड नहीं है तो आपको Super Normal Profit ही रहेगा, आपका Normal Profit नहीं होगा। एग्जाम्पल मैंने मोनोपोली का दिखाया, जो बीएसएनएल ने मोबाइल में, अ, टेलीफोन्स में, लैंडलाइन में लेते थे, इतना ज़्यादा खर्च है, इतना हम लोग फ़ोन करते थे और भागते थे, अरे फ़ोन हो गया जल्दी जल्दी करो, बहुत बात हो रहा है, कोई एक सेकेंड भी बात नहीं करता था कोई। हम लोग यहाँ पे सबसे मेन, सबसे बड़ा डर क्या लगता था, कोई हम लोग के गेस्ट आ गया, कोई फ्रेंड आ गया, कोई रिलेटिव आ गया हम लोग के घर पे, वो बोला कि हमको टेलीफोन करना है एक ठो, वो हम लोग से तो टेलीफोन बोला, एक बार लैंडलाइन था उस टाइम, तो बोला एक तो टेलीफोन करना है, और चाय पी रहा है और लैंडलाइन पे फ़ोन मिला रहा है। हाँ ताई जी कैसे है, आऊँगा ताई जी आ रहा हूँ, और तबीयत पानी सब ठीक है ना, और चिंटू कैसा है, बंटू का एग्ज़ाम कैसा गया, ठीक है तो, और ताऊ जी दुकान कैसी चल रही है, आपको खांसी आ गई, ओए होए तबीयत तो ठीक है ना, वेदर कैसा है वहाँ का, बस हम लोग का तो जान निकल जाता था। वो गेस्ट फ्रेंड रिलेटिव आके फ़ोन घुमाए जा रहा है और बात करी जा रहा है, हम लोग को ये नहीं पता है वो लोकल फ़ोन किया है कि कैलकाटा के बाहर फ़ोन किया है। दो महीने बाद बिल आता था तो पता चलता था कि बीस हज़ार का बिल आ गया और वो उस गेस्ट ने सारा उठा दिया। बहुत प्रॉब्लम होता है। हम लोग फ़ोन को लॉक लगा के रखते थे, पहले नहीं, पहले नहीं होता था, लेकिन फिर हम लोग लॉक, आजकल हम लोग लॉक लगाते कोई पड़े नहीं, और पहले हम लोग लॉक लगाते थे क्योंकि कोई हम लोग का फ़ोन को किसी भी तरह से गलती से मिसयूज़ नहीं कर ले जाए। तो हम लोग ने बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ सीखा कि super normal profit normal profit क्या होता है, और मैंने आप लोग को अनियन प्राइसेस के बारे में जो चीज़ दिखाया जो शायद ही आप लोग को कहीं दिखेगा। दिस इज अनबिलीवेबल लेवल है। अब हम लोग आज बहुत दिन बाद एक क्विज कर रहे हैं, सबको ही आइए, हम लोग ने अभी तक जो किया था उसी से लेके करेंगे। चलिए कहूत पे जाइए, जिन लोग न्यू स्टूडेंट है, जिन लोगों को कहूत नहीं मालूम है, उन लोग जाइए कहूत डॉट इट पे, कहूत डॉट इट पे जाके ये वाला पिन डालिए, कहूत डॉट इट पे जाके ये वाला पिन डालिए and let's roll the quiz. देखिए आप लोग कितना ध्यान से पढ़े हो, आज हम लोग क्विज लेंगे। हाँ लिंकस्ट यही होता था हम लोग के यहाँ, बहुत मुश्किल होता था हम लोग के, तो बहुत ही झमेला। जिन लोग न्यू स्टूडेंट हैं एकदम मत घबराइए, जिन लोग रिकॉर्डिंग देख रहे हैं उन लोग ट्राई करिए क्वेश्चन का आंसर देने का। अभी मैं लाइव पे हूँ लेकिन ये रिकॉर्डिंग अपलोड हो जाएगा तो आप लोग भी ज़रा देखिएगा। मैंने एज I said, ज्ञान बहुत ज़रूरी है और ज्ञान से ही सब कोई कहूत पे जाइए, ये वाला पिन डालिए एंड लेट्स प्ले द क्विज। घबराइएगा मत, आंसर नहीं आए कोई घबराने का बात नहीं है। जैसा मैंने अभी आप लोग को सुनाया, एक बार और सुनाता हूँ क्योंकि मैं वाह वाह का बहुत लालची हूँ। जो कमी कोई रह जाती है तो उसका तुम अभ्यास करो, जो कमी कोई रह जाती है तो उसका तुम अभ्यास करो, जो गिरते हो तुम एक दफा तो उठकर फिर प्रयास करो, लगे रहो तुम कर्म में अपने जब तक इस तन में प्राण रहे, निश्चित ही सफलता मिलेगी। तुम खड़े जो सीना तान रहे, छोड़ना मत, छोड़ना मत, लगे रहो, लगे रहो और वाह वाह बोलते जाओ। नेक्स्ट क्लास में एक और नया शायरी डालेंगे। सब कोई लॉग इन कर लिए है, लेट्स रोल। जिन लोग न्यू स्टूडेंट है उन लोग को कहूत डॉट इट पे जाना है, ये वाला गेम का पिन डालना है 6460247 और आप लोग को 20 सेकेंड दिया जाएगा क्वेश्चन का। और हम लोग दिल्ली वाली आंटी, ओए ताई जी कैसे हो दिल्ली वाले, बता नहीं सकते थे। लेट्स रोल इट। चलिए पहला क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन जो आप लोग के सामने आता है वो है ये वाला। Who is the founder of Serum Institute? Serum Institute का कौन फाउंडर है? सेरम इंस्टीट्यूट का कौन फाउंडर है? सेरम इंस्टीट्यूट, टाइम अप होने वाला है, मैं टाइम अप कर दूंगा जल्दी। सेरम इंस्टीट्यूट का कौन फाउंडर है? ये इंडिया का नहीं, वर्ल्ड का लार्जेस्ट वैक्सीन मेकर है। वैक्सीन ये इंडिया का ही नहीं, पुणे में ये बहुत हम लोग के लिए, बहुत हम लोग के लिए वो बात है, गर्व का बात है कि ये आदमी, ये इन लोग इतना बड़ा काम कर रहे हैं। चलिए देखते हैं किसका किसका राइट आंसर आया है।
पहला क्वेश्चन में थोड़ा गड़बड़ी लगता है, शायद लैग काफी ज्यादा है। Who is the founder of Serum Institute? Cyrus Poonawalla. नाम ही है पूनावाला, पुणे से ही है। वो वर्ल्ड का लार्जेस्ट है। मैंने आप लोग को बोला था, मैंने unacademy पे भी स्पेशल क्लास लिए हैं ca foundation वाले में, ज़रूर जाके देखिए। अनंत फर्स्ट आ रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। मेरा मेंटी ठीक नहीं है उसमें, चलो एक बार ट्राई करते हैं। Who is the current CEO of Serum Institute? Current कौन है? कौन है अभी का सेरम इंस्टीट्यूट का फाउंडर? नहीं मतलब सीईओ। वो बहुत, उसके ऊपर वर्ल्ड का बहुत बड़ा वैक्सीन तो जो निकालेगा निकालेगा, लेकिन इसको करेगा कौन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए टाइम अप होता है आप लोग का, देखते हैं किसने किसने राइट आंसर दिया है। The answer is Adar Poonawalla is the right answer. Adar Poonawalla is the right now current CEO. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Suzuki is from which country? मैंने एक क्लास में बताया था Suzuki is from which country, कहाँ से आता है सुजुकी, कौन से कंट्री का है? Suzuki is from which country? Suzuki कहाँ से आता है? सुजुकी मैंने बताया भी था डिस्कस, इंडिया का लार्जेस्ट ऑटो कंपनी है। Japan is the right answer, Suzuki is from Japan. Anant का मेरे को देखना पड़ेगा, अनंत अपना पूरा नाम चैट में लिखिएगा हमको। Fourth question, which is the capital of Iran? देखिए कहूँ शायद यहाँ पे हो रहा नहीं है ठीक से, मेरे को लगता है मेरे को मेंटीमीटर में ही चालू करना पड़ेगा या और कोई ऐप ढूंढना पड़ेगा जहाँ पे प्रॉपरली हो। नेक्स्ट टाइम वही करेंगे हम लोग। कैपिटल ऑफ ईरान क्या है?
Tehran is the right answer. बहुत जनों ने बगदाद दिया है। Baghdad is Iraq, Iraq is Baghdad. Saddam Hussein, airlift movie देखा होगा। चिंटू की, चिंटू का बर्थडे आया था एक तो मूवी, उसका भी देखा होगा। रिया, फुल फॉर्म ओपेक, ये क्वेश्चन मैंने आप लोग को बताया था, बहुत कंफ्यूजन होता है इसको लेके। ओपेक का फुल फॉर्म क्या है? Very nice Anantraj, very nice done. बताइए फुल फॉर्म ऑफ ओपेक क्या है? क्या लगता है full form OPEC? Organisation petroleum exporting country है, ऑयल नहीं है, पेट्रोल एक्सपोर्टिंग नहीं है, अल्ट्रा कंपनीज नहीं है, ऑर्गेनाइजेशन। याद रखिएगा ये बहुत मिस्टेक होता है। और ओ से ऑयल नहीं है, organisation of petroleum exporting countries है। अनंत इज ऑन टॉप, कृपा सराफ आ गए नीचे से। Last question, Bayer is a world wide chemical and pharmaceutical company headquartered in, कहाँ पे है बायर? बायर कहाँ पे है? मैंने बताया था बहुत बड़ा प्र-, ओके प्रियांशु पहले से ही बता देंगे आपको, आपको पहले से ही बता देंगे प्रियांशु। देखिए बायर मैंने कहा था पेटेंट वॉर, नाटको फार्मास्यूटिकल्स, और इसके अंदर बहुत बड़ा डिबेट चल रहा था कि पेटेंट दिया कि नहीं दिया जाए, ह्यूमैनिटेरियन जेस्चर देखा जाए कि लॉन्ग टर्म बेनिफिट देखा जाए। German company, it is a German company. I know this quiz was not held properly because of the time lag, because of this problem, but आप लोग ने कुछ सीखा ही होगा। Second prize goes to Riya, though it is not properly done, that is why we can't say. Anant is second, and the first prize goes to, first prize goes to Anakin ने जीता है। चलिए नेक्स्ट हम लोग वापस करेंगे। ध्यान रखिएगा, मैंने जैसे आप लोग को कहा अनअकैडमी पे आप लोग ट्यूसडे, थर्सडे, सैटरडे तो मिलते ही हैं। वेंसडे और फ्राइडे से हम लोग साढ़े पाँच बजे प्रॉपरली डिमांड से शुरू से क्लास करेंगे। होपफुली आप लोग ज्वाइन करेंगे। और हम लोग ने प्ले लिस्ट बना दिया है वहाँ पे, आप लोग आराम से अपने सब फ्रेंड को बोल सकते हो। अनअकैडमी बहुत अच्छे अच्छे टीचर्स लोग यहाँ पे कर रहे हैं, हम भी कर रहे हैं, सबको ही ज्वाइन कराइए। और जो मैंने आप लोग को कविता सुनाया वो कविता को याद रखिएगा, वो पोएम याद रखिएगा, बहुत अच्छा रहेगा। नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे विद अ न्यू पोएम।